हेलो गाइस, जय Hind, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग सीखेंगे tally prime 3.0 में सेल्स बिल कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। tally prime मेरी स्क्रीन पे ऑलरेडी खुली हुई है। यहाँ से हम जाएंगे क्रिएट कंपनी पे, क्लिक करेंगे और एक कंपनी बनाते हैं हम लोग। एक कंपनी दोस्तों हम यहाँ से एग्जाम्पल के लिए एबीसी नाम से बना लेते हैं, इंटर करते हैं। यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं कंट्री को इंडिया, इंटर करते हैं और स्टेट को सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से बिहार, फिर हम इसको कर देते हैं एक्सेप्ट। अब दोस्तों कंपनी मेरी एबीसी नाम से बन चुकी है। कुछ फीचर्स को यस करने होते हैं, तो यस करने के लिए यहाँ से हम लोग इंटर करते हैं और मुझे सेल्स बिल बनाने के लिए सारे फीचर्स को यस करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक फीचर हम यस करेंगे, enable goods and service tax, जो जीएसटी के साथ हम बिल यहाँ पे बनाएंगे। तो इसको हम यस करेंगे और इंटर करेंगे। उसके बाद स्टेट हम यहाँ से बिहार को रख लेते हैं और यहाँ से रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर रखते हैं और अपना जीएसटी नंबर हम यहाँ पे डाल लेते हैं। तो दोस्तों ये जो सेल्स बिल बनेगा विद जीएसटी के साथ बनेगा। इंटर करने के बाद यहाँ से मंथली ले लेते हैं, इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद ईवे बिल को हम यहाँ से कर लेते हैं यस और फिर हम इंटर को कर देते हैं एक्सेप्ट। एक बार दोस्तों इंटर करके फिर से मुझे करना होगा एक्सेप्ट। तो दोस्तों टैली जो है कि प्राइम 3.0 में ये कंपनी आपकी बन चुकी है। अब आपको सेल्स बिल बनाना है, तो सेल्स बिल विथ जीएसटी के साथ में बनाने के लिए कुछ लेजर्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम पहले लेजर बना लेते हैं। लेजर बनाने के लिए क्रिएट में जाएंगे और यहाँ से लेजर को सेलेक्ट करके इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद दोस्तों एक लेजर बनेगा आपका S A L E S sales का, ये अंडर जाएगा आपका सेल्स अकाउंट में। तो यहाँ से सेलेक्ट करना है दोस्तों सेल्स अकाउंट, इंटर करना है। उसके बाद टाइप ऑफ लेजर में यहाँ से not applicable रखना है और यहाँ से असेंबल वैल्यू कैलकुलेशन आपका not applicable रहेगा। फिर जीएसटी अप्लीकेबल को यहाँ से अप्लीकेबल कर लीजिएगा। एचएसएन कोड जो है कि इसमें नहीं डालना है तो एज पर कंपनी ग्रुप रहेगा, फिर इंटर करेंगे। और जीएसटी रेट डिटेल्स में स्पेसिफाइड डिटेल्स here पे क्लिक करना है, टैक्सेबिलिटी इसमें से सेलेक्ट करना है, टैक्सेबल में इंटर करना है। और टैक्स अगर 12% आप काट रहे हैं तो यहाँ से जीएसटी टैक्स आपका 12% रहेगा, यानी जीएसटी रेट। फिर इंटर करेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई यहाँ से हम गुड्स को सेलेक्ट करेंगे और हम इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो दोस्तों सेल्स का लेजर आपका बन गया। अब एक बनेगा सी जी एस टी का लेजर, इंटर करेंगे, ये जाएगा अंडर आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेज में। तो दोस्तों यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है ड्यूटीज एंड टैक्सेस, फिर करना है इंटर। उसके बाद टाइप ऑफ ड्यूटीज यहाँ से लेना है जीएसटी, फिर इंटर करना है। टैक्स टाइप यहाँ से दोस्तों सेलेक्ट करना है आपका सी जी एस टी, फिर इंटर करना है। परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन कितना परसेंट करना है तो सिक्स परसेंट सी जी एस टी होगा तो सिक्स परसेंट सेलेक्ट करना है। राउंडिंग मेथड आपका होगा नॉर्मल राउंडिंग, तो यहाँ से नॉर्मल राउंडिंग लेंगे। लिमिट हम यहाँ से जीरो को सेलेक्ट करेंगे और इसको कर देंगे हम एक्सेप्ट। अब दोस्तों एक लेजर बनेगा एस जी एस टी का, ये भी अंडर जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, इंटर करेंगे। टाइप होगा यहाँ से जीएसटी, फिर इंटर करेंगे। यहाँ से सेलेक्ट करेंगे दोस्तों एस जीएसटी, इंटर करेंगे। Percentage six percent, rounding method यहाँ से होगा नॉर्मल राउंडिंग और राउंडिंग लिमिट होगा आपका ज़ीरो, फिर इंटर करके इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों लेज़र मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अगर मान लिया जाए किसी पार्टी का नाम बनाना चाहते हैं, नाम का लेज़र जिससे बेचना चाहते हैं, तो हम एक बना लेते हैं अनिल का, अनिल, इंटर करेंगे। ये लेज़र जाएगा दोस्तों सन्ड्री डेटर्स में, तो यहाँ से सन्ड्री डेटर्स को हम क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, इंटर करेंगे। उसके बाद बिल बाय बिल ऑप्शन को कर लेंगे यस, फिर इंटर करेंगे और इसको हम कर लेते हैं एक्सेप्ट। यहाँ से जो दोस्तों अनिल का जीएसटी पूछ रहा है, तो यहाँ पे हम डालेंगे अनरजिस्टर्ड, क्योंकि ये मेरा ग्राहक है, इसके पास जीएसटी नहीं है, तो इसको अनरजिस्टर्ड डाल करके जीएसटी छोड़ देंगे और इंटर करके हम कर लेंगे एक्सेप्ट। अब दोस्तों हम एस्केप से जाएंगे बैक। अब कौन सा सामान आपको बेचना है तो उसके लिए फिर से जाएंगे यहाँ से क्रिएट ऑप्शन में और यहाँ से बनाएंगे यूनिट्स, इंटर करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे पीस, पूरा नाम होगा पी आई सी, और यहाँ से नंबर पैलेस में लिखेंगे हम लोग P C S, piece, number of decimal place zero होगा और इसको कर लेंगे एक्सेप्ट। अब इसके बटन से जाएंगे दोस्तों बैक, बैक जाने के बाद फिर क्रिएट में जाएंगे और बनाएंगे स्टॉक आइटम। तो अब यहाँ से सेलेक्ट करेंगे स्टॉक आइटम, इंटर करेंगे, स्टॉक आइटम में बना लेते हैं S H I R T shirt, enter करेंगे, अंडर जाएगा ये प्राइमरी में और यूनिट होगा यहाँ से पीस और यहाँ से G S T applicable applicable रहेगा। H S N code details specify details here पे क्लिक करेंगे, यहाँ से कोड डालेंगे, फिर इंटर करेंगे। डिस्क्रिप्शन कुछ लिखना है तो लिख सकते हैं, जैसे एम साइज, और इंटर करेंगे। उसके बाद जीएसटी डिटेल्स यहाँ से स्पेसिफाइड डिटेल्स here पे क्लिक करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे टैक्सेबिलिटी टैक्सेबल, यहाँ से जीएसटी रेट्स को लिखेंगे छः बारह परसेंट टैक्स है ना, तो टोटली बारह परसेंट इंटर करेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई होगा गुड्स और एक्सेप्ट। तो दोस्तों ये ऑलरेडी आपके सारे लेजर्स और आइटम बन चुके हैं। अब एस्केप से बैक जाएंगे, सोल्ड करने के लिए हम जाते हैं यहाँ से वाउचर में, इंटर करते हैं। सेल्स के लिए दोस्तों शॉर्टकट की होता है एफ एट, तो आपको एफ एट प्रेस करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा सेल्स पे, सेल्स खुलेगा। किससे बेचना है, अनिल से, तो अनिल को सेलेक्ट कर लेंगे और इंटर करके हम आगे बढ़ेंगे। अनिल पार्टी का डिटेल्स यहाँ पे आपको एक बार फिर से पूछा जाएगा, तो दोस्तों यहाँ से पार्टी डिटेल्स हम डाल लेते हैं। यहाँ ऑलरेडी डाला हुआ है, सिर्फ इंटर करके आपको देख लेना है और आगे बढ़ जाना है। सेल्स का लेजर डाल लेना है, यहाँ से सामान है आपका शॉर्ट, शॉर्ट को डाल लेते हैं। अगर मान लिया जाए बेच रहे हैं दस पीस, इंटर करेंगे, एक का रेट अगर तीन सौ बीस रुपया है तो टोटल अमाउंट आ जाएगा। यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सब कुछ डाला हुआ है दोस्तों, सिर्फ इंटर कर देना है और ये ऑटोमेटिक आपका फिल हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको चार्ज करना है सी जी एस टी, इंटर करेंगे ऑटोमेटिक जी एस टी कट जाएगा। उसके बाद चार्ज करेंगे S G S T, automatic enter करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करके एस जी एस टी को, ऑटोमेटिक आपका चार्ज कट जाएगा। फिर इंटर करेंगे और यहाँ से हम न्यू रेफरेंस कोड सेलेक्ट करेंगे, नाम लिख लेंगे अनिल का, इंटर करेंगे और उधार अगर दे रहे हैं डेट वाइज तो डेट डालेंगे, नहीं तो अभी तुरंत पैसा लेना है तो कोई डेट नहीं डालेंगे और इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद एक नरेशन लिखेंगे B E I N G being S O L D sold और इसको कर लेते हैं हम एक्सेप्ट। तो दोस्तों ये सेल्स का ट्रांजेक्शन आपका हो जाएगा। अब क्या करना है, पैसा रिसिप्ट करना है तो हम तुरंत रिसिप्ट खोलेंगे। रिसिप्ट खोलने के बाद यहाँ से रिसिप्ट नंबर डाल देते हैं वन, डेट डाल देते हैं। यहाँ से अनिल को जैसे सेलेक्ट करेंगे अगेंस्ट रेफरेंस आ जाएगा। इसको सेलेक्ट करके इंटर कर दीजिएगा, पेंडिंग बिल्स आ जाएगा और ये ऑटोमेटिक अनिल के यहाँ जो उधार बिल है वो एक्सेप्टेड हो जाएगा। और यहाँ से एंड ऑफ लिस्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ये पैसा आप कैसे ले रहे हैं कैश में, तो यहाँ से कैश को सेलेक्ट करेंगे और इंटर करेंगे और यहाँ से हम डिटेल्स डाल करके एक्सेप्ट कर लेंगे। फिर यहाँ से नरेशन लिखेंगे B E I N G cash receipt. तो दोस्तों किसी नाम से अगर खरीद बिक्री करते हैं तो उस पैसा को रिसिप्ट भी करना होता है, जैसे कि मैंने अभी किया, और इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर यही डायरेक्ट परचेज कैश में, सेल्स कैश में हुआ होता तो ये रिसिप्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती। अब दोस्तों ये ट्रांजेक्शन का सारे वर्क क्लियर हो चुके हैं। अब अगर आपको बिल प्रिंट करना है, इसके लिए एस्केप से बैक जाइएगा। बैक जाने के बाद डेबुक में जाना है, आपको इंटर करना है, सेल्स वाले को सेलेक्ट करना है, ट्रांजेक्शन्स इंटर करना है, अल्ट के साथ पी बटन प्रेस करना है, ये प्रिंट का ऑप्शन देगा। फिर करंट ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद प्रीव्यू ऑप्शन पे जाइएगा दोस्तों, ये प्रिंट का डिज़ाइन आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे कुछ इस तरह से शो कर जाएगा, जहाँ पे टैक्स इनवॉइस लिखा रहेगा, यहाँ पे एबीसी का, अनिल का कंज्यूम नेम और यहाँ बायर लिखा रहा है, शिपिंग टू, और यहाँ से आपका बायर लिखा रहेगा और टोटली यहाँ पे डिटेल्स रहेगा, GST rate, HSN code, quantity, rate और यहाँ पे अमाउंट और C G S T, S G S T, G S T taxable clear और यहाँ पे आपको this bill is computer generated invoice और यहाँ से फॉर एबीसी सिग्नेचर और ये बिल आपका बन करके रेडी है। अब दोस्तों अगर इस बिल को आप प्रिंट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप कंट्रोल पी बटन यूज़ कर सकते हैं या फिर यहाँ से प्रिंट बटन पे कमांड देंगे तो भी आपका प्रिंट हो जाएगा, या कंट्रोल के साथ पी पे कमांड देंगे तो ये प्रिंट का डिज़ाइन आपको यहाँ पे खुल करके आ जाएगा। या फिर आप इसको सेव भी कर सकते हैं, या फिर आप इसको बैक जा करके और एक बार फिर बैक जाएंगे और डायरेक्टली यहाँ से भी प्रिंट बटन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ से आपको प्रिंटर का यहाँ पे नाम आपका सेव करके और इसको पीडीएफ में आसानी से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और प्लीज़ मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.